Hello friends, this is Mahendra Prajapati, welcome to PGI RAMPURA. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope काफ़ी अच्छे होंगे। चलिए आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं polymer के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को। तो जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं एमसीक्यूएस। तो आइए इनके बारे में हम लोग स्टडी करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर कि निम्न में से कौन समबहुलक है। तो देखिएगा, जितने भी हमारे पास समबहुलक होते हैं, क्या होते हैं समबहुलक, आप लोगों को बताया गया था कि ऐसे बहुलक जो समान प्रकार की एकलक इकाइयों से मिलकर बने होते हैं, जो एक ही प्रकार के मोनोमर इकाइयों से मिलकर के बने होते हैं, उन्हें हम लोग क्या कहते हैं, समबहुलकन कहते हैं। और जो एक से अधिक प्रकार की मोनोमर इकाइयों से मिलकर के बने होते हैं उन्हें सहबहुलकन कहते हैं, यानी कि copolymer कहते हैं। तो हमसे क्वेश्चन पूछा गया है कि समबहुलक यानी कि होमोपॉलीमर क्या है। तो देखिएगा, जैसे कि आपका एथीन था, पॉलीएथीन जो आपने बनाया हुआ था, पीवीसी बनाया हुआ था, पॉलीस्टाइरीन बनाया हुआ था, ये क्या थे, एक ही सह वो एक ही समबहुलकन इकाइयों से बने हुए थे। तो यहाँ ऑप्शन जो करेक्ट आपका हो जाएगा वह ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, आपका नाइलॉन सिक्स। क्या हो जाएगा, जो नाइलॉन सिक्स होगा यह आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, जो कि आपका कैसा है, समबहुलक है। कैसा है, समबहुलक है। क्योंकि आपने देखा था कि जो नाइलॉन सिक्स है, यह नाइलॉन सिक्स किसके द्वारा बनाया गया था, कैप्रोलैक्टम के द्वारा बनाया गया था। किसके द्वारा, कैप्रोलैक्टम के द्वारा बनाया गया था नाइलॉन सिक्स को, ठीक है। तो जो कैप्रोलैक्टम के द्वारा हमने नाइलॉन सिक्स को बनाया था, इसका उपयोग हम लोग कहाँ कहाँ करते थे, तो नाइलॉन सिक्स का उपयोग हम लोग सीमेंट वगैरह बनाने में करते थे। क्या बनाने में, सीमेंट हो गया, टायर हो गए, टायर की डो-, डोरियाँ हो गई, रस्सी हो गई, वस्त्र हो गए, इनको बनाने में हम लोग करते थे। सेकंड क्वेश्चन इज, मुक्त मूलक बहुलक में निम्न में से कौन सा इनिशिएटर के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो आपका जो ट्राइफ्लोरो एसिटिक एसिड होता है, ट्राइफ्लोरो एसिटिक अम्ल यानी कि करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सेकंड पार्ट, जो आपका किसके रूप में प्रयोग किया जाता है। तो यह जब भी आपका फ्री रेडिकल जो polymer होता है उसमें इनिशिएटर के रूप में इसका हम लोग प्रयोग करते हैं, ट्राइफ्लोरो एसिटिक अम्ल। किसके। नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारे पास, एक सहबहुलक बनता है। तो देखिएगा, सहबहुलक के बारे में आपको अभी हमने जस्ट बताया हुआ है। समबहुलक एकलक इकाइयों से मिलकर के बने होते हैं, एक ही जैसे उसमें मोनोमर इकाइयाँ होती हैं, और इसमें क्या होंगी, जो सहबहुलक होंगे उनमें एक से अधिक प्रकार की होंगी, यानी कि दो या दो से अधिक प्रकार की मोनोमर की जब क्रिया करेंगे तब बनेगा। तो ऑप्शन करेक्ट आपका कौन सा हो जाएगा, सेकंड पार्ट हो जाएगा थर्ड का।
तो जितने भी सहबहुलक हैं उनमें दो या दो से अधिक मोनोमर इकाइयाँ जुड़ी रहती हैं, और जितने भी सहबहुलक होते हैं, समबहुलक होते हैं, उनमें एक ही प्रकार की मोनोमर इकाइयाँ जुड़ी रहती हैं। नेक्स्ट हमारे पास चौथा क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन is निम्न में से कौन सभी संघनन बहुलक की मुख्य विशेषता है? तो देखिएगा संघनन बहुलक आपको कंडेंसेशन रिएक्शन में बताया गया था, जब भी कंडेंसेशन polymer होगा तो उसमें छोटे-छोटे जैसे अमोनिया हो गया, एच सी एल हो गया, जल हो गया, इस प्रकार के अणु निकलते थे। तो मोनोमर क्रिया करते हुए छोटे अणु निकालते हैं। क्या निकालते हैं? मोनोमर क्रिया करते हुए छोटे अणुओं को निकालते हैं। नेक्स्ट है जिगलर नाटा उत्प्रेरक में कौन सी धातु प्रयुक्त किए जाते हैं? तो जिगलर नाटा कैटलिस्ट आपको क्या बताया गया था? T I C L four plus C two H five का whole thrice, C two H five का होल थ्राइस एंड एल्यूमिनियम, यही तो बताया गया था। तो इसमें कौन कौन सी धातु आ रही हैं? एक तो धातु है आपके पास टाइटेनियम, कौन सी है? एक धातु है आपके पास टाइटेनियम, दूसरी कौन सी है? एल्यूमिनियम। तो यहाँ करेक्ट जो ऑप्शन हो जाएगा वह देखिएगा कौन सा हो जाएगा। तो यहाँ जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा टाइटेनियम व एल्यूमिनियम। क्या हो जाएगा? टाइटेनियम व एल्यूमिनियम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्रॉस बंद युक्त बहुलकों को कहते हैं। तो जिनमें क्रॉस बंद पाया जाता है उन्हें हम लोग क्या कहते हैं? तो उन्हें हम लोग तापरोधी बहुलक कहते हैं। क्या कहते हैं? तापरोधी बहुलक कहते हैं। नेक्स्ट है बहुलकों के अणुभार हैं। तो बहुलकों के अणुभार आपको पता है, बहुलक मतलब बहुत सारे होंगे, तो उनके अणुभार कैसे होंगे? उच्च होंगे। तो सेवन नंबर का कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? Third point. थर्मोप्लास्टिक हैं, थर्मोप्लास्टिक के बारे में बताना है तो जितने भी आपके रेखीय बहुलक होते हैं वो सभी आपके क्या कहलाते हैं? थर्मोप्लास्टिक कहलाते हैं। इसी प्रकार से नाइन्थ क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पॉलीएमाइड है? तो देखिएगा पॉलीएमाइड हम लोग उसको कहते थे जिसमें एमाइड बंद पाया जाता था। किसमें क्या पाया जाता था? एमाइड बंद पाया जाता था। तो जैसे कि नाइलॉन सिक्स हो गया, नाइलॉन सिक्स सिक्स हो गया, तो ये सभी हमारे कैसे होते थे? पॉलीएमाइड पाए जाते थे। इनमें पहले एमाइड बंद पाया जाता था, तो हमारा क्या हो जाएगा? नाइलॉन हो जाएगा। यहाँ नाइन का जो करेक्ट ऑप्शन होगा वह क्या हो जाएगा? ए पॉइंट, क्योंकि पॉलीएमाइड में कौन सा बंद पाया जाए? एमाइड। तो हमारे पास कौन से थे? नाइलॉन सिक्स सिक्स था, नाइलॉन या परलॉन सिक्स हमने लिए हुए थे, ठीक है। नेक्स्ट है टेन नंबर, प्राकृतिक रबर निम्न में से किसके बहुलक हैं? तो जो प्राकृतिक रबड़ है वह आपका आइसोप्रीन का होता है। किसका बहुलक होता है? आइसोप्रीन का बहुलक बना करके बनता है, जो कि आपको बताया गया था। यह पौधे जो होते हैं उनसे लैक्टेस प्राप्त किया जाता है, उसी में से आइसोप्रीन निकलता था। क्या निकलता था? आइसोप्रीन, जो कि प्राकृतिक रबड़ को बनाता था। जिगलर नाटा उत्प्रेरक है, मतलब जिगलर नाटा कैटलिस्ट है। तो इलेवन नंबर का आपको करेक्ट ऑप्शन देना है। तो अभी जस्ट आपको बताया T I C L four and aluminium tri aluminium और सी टू एस फाइव का होल थ्राइस, तो यही करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है नियोप्रीन निम्न में से किसका बहुलक है? तो नियोप्रीन जो है आपका क्लोरोप्रीन का बहुलक होता है। किसका होता है? क्लोरोप्रीन का नियोप्रीन बहुलक होता है।
चलिएगा इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, क्लोरोपिन किसे बनाने में प्रयोग किया जाता है? देखिएगा अभी जस्ट इसी का रिवर्स क्वेश्चन था, तो यह किसको बनाने में प्रयोग किया जाएगा? नियोप्रीन को। किसको? नियोप्रीन को प्रयोग किया जाएगा किसमें? क्लोरोप्रीन को बनाने में, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा योग बहुलक नहीं है? तो हमें योग बहुलक के बारे में बताना है, यानी कि एडिशनल polymer के बारे में बताना है। तो 14 नंबर का जो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वह थर्ड ऑप्शन हो जाएगा, यानी कि बैकेलाइट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बैकेलाइट हो जाएगा। बैकेलाइट आपका कैसा है? कंडेंसेशन है, क्योंकि इसमें जब भी बनता है ये तो उसमें छोटे अणु जैसे कि वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकलता है, इसलिए यह कैसा हो जाएगा? योग बहुलक नहीं होगा, यह कैसा हो जाएगा? संघनन बहुलक हो जाएगा। नेक्स्ट है, योग बहुलकों के अणुभार मोनोमर के अणुभार के होते हैं। तो जो 15 नंबर क्वेश्चन है वह सरल गुणक होते हैं। जितने भी योग बहुलकों के अणुभार होते हैं वह मोनोमर के अणुभारों के कैसे होते हैं? सरल गुणक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तापरोधी बहुलक हैं। तो हमें तापरोधी बहुलक के बारे में बताना है। तो आपका जो बैकेलाइट होता है यह कैसा है? तापरोधी बहुलक है, क्योंकि इसे आप जब आप गर्म करेंगे तो यह सीधा पिघलता नहीं है, यह सीधा जल जाता है। क्या होता है? जल जाता है, और इसे ठंडा करने पर यह पुनः नवीन अवस्था में, मूल अवस्था में नहीं आ पाता, नवीन अवस्था से मूल अवस्था में नहीं आ पाता है। अभी इसी क्वेश्चन के जैसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूरे होंगे तो हमने तापरोधी और इनमें अंतर बताए हुए हैं, तो आप लोग उसको देख लेंगे। नेक्स्ट निम्न में से संघनन बहुलक है, तो हमें संघनन बहुलक के बारे में बताना है। तो नाइलॉन सिक्स सिक्स आपका क्या है? संघनन बहुलक है। नाइलॉन सिक्स सिक्स किसके द्वारा बनता है? हेक्सामेथिलीन डाइअमीन और एडिपिक एसिड के द्वारा। किसके द्वारा? हेक्सामेथिलीन डाइअमीन और एडिपिक एसिड के द्वारा हमारा बनता है nylon six six. Next question है, टेरिलीन है। तो टेरिलीन के बारे में बताना है कि टेरिलीन क्या है। तो टेरिलीन एक क्या है? पॉलीएस्टर है। क्या है? पॉलीएस्टर होता है टेरिलीन, जिसको हम लोग एथिलीन ग्लाइकॉल और टरथैलिक अम्ल के द्वारा बना रहे थे। किसके द्वारा? एथिलीन ग्लाइकॉल और टरथैलिक अम्ल के द्वारा हम लोगों ने टेरिलीन को बनाया हुआ था। जिगला नाटा उत्प्रेरक है, जस्ट अभी बताया हुआ था, सी पॉइंट हो जाएगा इसका। नेक्स्ट है, जिगला नाटा उत्प्रेरक बहुलकीकरण में प्रयुक्त होते हैं। तो ऑप्शन करेक्ट कौन सा हो जाएगा? फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा ट्वेंटी का, ए पार्ट हो जाएगा सी टू एस फाइव का होल थ्राइज ए एल एवं T I C L four. Next है ब्यूना एस है। ब्यूना एस किसका उदाहरण है? तो देखिएगा आपको ब्यूना एस रबड़ के बारे में बताया गया था कि जो आपके पास ब्यूना एस रबड़ है, तो जो ब्यूना एस का आपका उदाहरण है वह कौन सा हो जाएगा? संश्लेषित रबड़ है। यह मानव द्वारा निर्मित होती है। किसके द्वारा होती है? मानव के द्वारा निर्मित होती है। इसी को हम लोग स्टायरीन ब्यूटाडाइन रबड़ के नाम से भी जान रहे थे। इसी को हम लोग एक और नाम देते थे एस बी आर रबड़। क्या नाम देते थे? एस बी आर रबड़। इसी को हम लोग किसके द्वारा बना रहे थे? तो इसमें हम लोग स्टायरीन को कितना ले रहे थे? 25% हम लोग स्टायरीन प्रयोग करते थे और 75% आपका क्या यूज किया जाता था इसमें? वन कॉमा थ्री ब्यूटाडाइन प्रयोग किया जाता था, तो जिसके द्वारा हमारा ब्यूना एस रबड़ बन जाता था। इसी को हम एस बी आर के नाम से जानते हैं या इसी को हम लोग स्टायरीन ब्यूटाडाइन के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट है टेफ्लॉन का मोनोमर है। तो हमें 22 क्वेश्चन का आंसर देना है। तो tetrafluoroethene C F two double bond C F two के द्वारा ही तो हम लोगों ने बनाया हुआ था। तो टेफ्लॉन जो है C F two double bond C F two के द्वारा बनेगा, तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? इसका मोनोमर टेट्राफ्लोरोएथीन हो जाएगा। नेक्स्ट है एस बी आर रबड़ है। अभी जस्ट आपको बताया गया एस बी आर रबड़ आपकी कैसी है? संश्लेषित रबड़ है। कैसी है? संश्लेषित रबड़ है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा बहुलक में नाइट्रोजन है? तो देखिएगा नाइट्रोजन किसमें पाया जाता था? तो नाइट्रोजन उसमें पाया जाता था जिसमें एमाइड बंध बनता था, और एमाइड बंध के उदाहरण क्या थे आपके? पॉलीएमाइड के नाइलॉन या परलॉन सिक्स, यही तो आपके थे उदाहरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास ट्वेंटी फाइव नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा संघनन बहुलक है? तो देखिएगा संघनन बहुलक वह होगा जिसमें छोटे अणु निकल रहे होंगे। तो जितने भी आप पॉलिएस्टर बनाए हुए थे उनमें क्या निकल रहा था? एच टू ओ बाहर निकल रहा था। जबकि पॉलीथीन, पॉलीस्टाइरीन, पीवीसी यह कैसे हैं? यह आपके संघनन बहुलक नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है बैकेलाइट निम्न में से किसका संघनन बहुलक है? Hexamethylene tetraamine and adipic acid, यह सी के द्वारा बनाया गया था आपका बैकेलाइट। हेक्सामेथिलीन नहीं, सॉरी, बैकेलाइट पूछा जा रहा है तो आपका क्या होगा करेक्ट ऑप्शन? सी पॉइंट होगा। फॉर्मेल्डिहाइड और फेमिल फिनॉल के द्वारा बनाया गया था। किसके द्वारा? फॉर्मेल्डिहाइड एंड फिनॉल के द्वारा। सी पार्ट करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा पॉलीएमाइड है? अभी जस्ट क्वेश्चन करवाया गया था कि यहाँ पर जो ऑप्शन करेक्ट होगा वो बी पार्ट हो जाएगा। अल्कोहल किसके साथ यूरिथीन देता है? तो जस्ट हमने अभी मॉर्निंग क्लास ली हुई थी तो उसमें यूरिथीन बताया था आइसोसाइनाइड के द्वारा। किसके द्वारा? आइसोसाइनाइड के द्वारा यूरिथीन को बनाया गया था, पॉलीयूरिथीन बनाया था हमने। जिगलर नाटा उत्प्रेरक में टीआई की ऑक्सीकरण संख्या है, तो देखिएगा टीआई जो सी एल फोर है, हमें इसमें टीआई का निकालना है, तो जिसका निकालना होता है एस का एक्स मान लेंगे प्लस चार और सी एल का माइनस एक होता है, इज इक्वल टू कितना हो जाएगा जीरो। तो इस प्रकार से इसको जब आप कैलकुलेट करेंगे तो एक्स बराबर आपके पास आ जाएगा प्लस चार, कितना आ जाएगा? प्लस चार आ जाएगा, तो करेक्ट ऑप्शन आपका हो जाएगा सी पॉइंट। नेक्स्ट है नाइलॉन सिक्स को किसके द्वारा बनाते हैं? तो अभी जस्ट बताया था हमने कि नाइलॉन सिक्स को हम लोग कैप्रोलैक्टम के द्वारा बनाते हैं। किसके द्वारा? कैप्रोलैक्टम के द्वारा बनाते हैं। थर्टी वन क्वेश्चन है नियोप्रीन का मोनोमर है, तो अभी जस्ट बताया था क्लोरोप्रीन ही मोनोमर का, क्लोरोप्रीन ही नियोप्रीन का मोनोमर है। नेक्स्ट है मुक्त मूलक बहुलकीकरण निम्न की उपस्थिति में होता है, तो यह आपका परऑक्साइड की उपस्थिति में होता है। किसकी उपस्थिति में होता है? परऑक्साइड की उपस्थिति में। नेक्स्ट है थर्टी थ्री जिगलर नाटा उत्प्रेरक निम्नलिखित का मिश्रण है, तो जिगलर नाटा उत्प्रेरक आपका टाइटेनियम टेट्राक्लोराइड एवं ट्राई एथिल एल्यूमिनियम का उदाहरण है, अर्थात करेक्ट ऑप्शन आपका कौन सा हो जाएगा? ए पॉइंट। नेक्स्ट है nylon six six hexamethylene diamine निम्न के संघनन द्वारा बनता है, तो देखिएगा नाइलॉन सिक्स सिक्स में हम लोग क्या लेते थे, जब हम लोगों ने नाइलॉन सिक्स सिक्स को बनाया हुआ था तो हम लोगों ने हेक्सामेथिलीन डाइअमीन निम्न के संघनन बहुलकीकरण से बनता है। तो यहाँ जो क्वेश्चन आएगा नाइलॉन सिक्स सिक्स हम लोगों ने किसके द्वारा बनाया था? हेक्सामेथिलीन डाइअमीन और एडिपिक एसिड के द्वारा। किसके द्वारा बनाया हुआ था? एडिपिक एसिड के द्वारा। तो यहाँ चौंतीस का जो करेक्ट ऑप्शन होगा वह करेक्ट ऑप्शन आपका कौन सा हो जाएगा? सेकंड पार्ट हो जाएगा एडिपिक एसिड। नेक्स्ट है क्लोरोप्रीन के बहुलकीकरण से बनती है, तो नियोप्रीन बनती है।
यहाँ ये हमने ताप सुनम एवं ताप दृढ़ बहुलकों में अंतर थोड़े दे रखे हैं आप लोगों के लिए, तो देखिएगा, पढ़िएगा। जितने भी ताप सुनम्य बहुलक होते हैं इन्हें गर्म करने पर ये मुलायम हो जाते हैं तथा पिघल जाते हैं, जबकि ताप दृढ़ बहुलक को आप क्या करेंगे, गर्म करेंगे तो ये जलना प्रारंभ कर देते हैं। ताप सुनम्य बहुलक क्या होंगे, इन्हें ठंडा करने पर ये अपना मूल अवस्था में आ जाएंगे और ये अपना मूल अवस्था में नहीं लौटते हैं। नेक्स्ट है, ये बहुत कम कैसे होते हैं, भंगुर होते हैं, ये अधिक भंगुर होते हैं। ये बहुलक कार्बनिक विलायकों में घुलनशील हैं, जबकि ये घुलनशील नहीं है। इन बहुलकों की संरचना रेखीय होती है, लीनियर होती है, जबकि ये थ्री डी में पाए जाते हैं। किसमें पाए जाते हैं, थ्री डी में पाए जाते हैं। आगे देखते हैं, इन बहुलकों का निर्माण, इन बहुलकों का निर्माण योगात्मक बहुलकीकरण के द्वारा होता है। इन बहुलकों का निर्माण किसके द्वारा होता है, संघनन के द्वारा, और इसमें योगात्मक एडिशनल रिएक्शन होती है। नेक्स्ट, इनको गर्म करने पर किसी भी आकार में डाला जा सकता है, जबकि इनको किसी भी आकार में नहीं डाला जा सकता है। तो ये वीडियो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने मित्रों के साथ, ठीक है। तो हम लोग मिलते हैं कल फिर एक नए वीडियो के साथ, और जिसमें आपके डाइस वगैरह पढ़ाए जाएंगे, रंजक वगैरह, उनके ऑब्जेक्टिव सेशन करवाएंगे, ठीक है। Thank you for today, all the best, have a nice day. जय।